जहां मुलकबर में बरसगीर हिंदो पाप के अजीम बसीरत और मुसल्ला सरसईद आमत खान को उनकी 207 योमे पैदाईश पर शांदार खराज अकीदत पेश किया गया वही जुनवी कश्मीर के दोरो आनतनाग में सरसईद लमोरिल एजुकेशनल इनस्टूर दोरो शाबात का 24 साल मुकमल होने पर स्कूल कमपस में भी सिमिनार कम एक रंगारंग तकरीब का एहत्माम हुआ जिसमें कलबा और उनके वालदेन ने शिरकत की तकरीब में में माना ने खुसोसी अलामा मौलाना डॉक्टर निसार हुसेन मुबारकी प्रॉफिसर सीद गुलाम नभी बुखारी एसेचो डूरो मुहम्मद जाजिब मौजूद रहे जबके जुनल एजुकेशनल आफिसर डूरो नसीर अलहार प्रिंसिबल गौर्मेंट म में मानों को तहे दिल से खुशामदित किया पकरीब शुरू होने सी कबल गुलाम मुस्तफा लाला की हाथ से तारीर करदा मुकदस किताब कुरान पाक की रस्मे रोनमाई भी अंजाब दी गई जिसकी प्रॉफेसर सीद गुलाम नभी बुखारी ने सकूल मुन्तजमें के स इस मौके पर प्रॉफेसर सीद गुलाम नभी बुखारी ने अपने खुदबा इस्तिकबाले में सरसीद आमद खान की एहम खिदमात पर जोर दिया जिसने मुस्लिम कम्मुनिटी को मुक्तलिप शौबों में च्छलांग लगाने के काबिल बनाया है जबके सीद आशुक वो हमारी ताजीब के सबसे नुमाया और मुतासिर कुन शख्स थे जिने तारीख कभी नजर अंदाज नहीं कर सकती उन्होंने अपने तकरीर में जिकर किया कि अजियम युनिवरसीडी के बानी सरसीद आमद खान ने हंदुस्तान में मुसलमानों की तरके के लिए तालीम क की अहमयत को मासूस किया आशीख खुसेन ने कहा कि सरसीद के नाम से मुनसलिक इदारहाजा की हमेशा यही कोशिश रही है कि बच्चों को इखलाकी तालीमात से रोचनास किया जाए इस लोके पर मुकर्रेन का कहना था कि सरसीद आमद खान ने ने सिर्फ लाकों तल्बा को तालीमी इदारह फराहम किया बलकि उसने उन्हें गर्वी फराहम किये एक ऐसी जगह जहां हम अपनी ज्यादतर यादे बना सकते हैं जहां खाबों को डिजाइन किया गया है और जहां हम महफोज महसूस करते हैं इस मुक्रिब सुकूल में मरहूम अबद रशीद चरसु के नाम से मुदर रशीद मेमोडियल लाइबरी का इस्तिताबी किया गया जहां पर बट्टों के लिए मुक्तिर प्सम की किताबे महिया रखी गई तक्रीम के इस्तिताम पर मौलाना डॉक्टर निसार मुबारिकी ने इस्तितामी किलमात पेश किये आमीं आमें आपने तहमानों का इस तग्वाल करने लिये एक पर्फार्मेस तरा आट इस तरा आएंगे हैं आगाट में राखशने जीन के हैं एक शिंद्धिमान का इंचाई आखवार आख़ाल थाएंगे टेजनी माहचशने माहचचे थेनुटव शिव माहचचे देए नेधा इची में आपढ़ अबसास बदाई है तो लुब गिप्रोडी खिर थे एक पिति हैचा क्योग सुन से पडाई। मूर्ड़नें पडाई। वसी तरी कर दो हम क्यो पड्यक जो भाई कईर गटाई। क्यो पड़े तरी जो हम सागी गटाई। हम क्यों पढ़े ऐसे पढ़ाई जो तब किसे काम आएगी नचाने बताए इम्तिहान के बाद ना रहे आज उनर से काटकर जीवन करे को बाद पुनर से काटकर जीवन करे को बाद सब्जक्ट साथ हिम्तिह नचीट साथ पीपल आफ पुक जून 1927 को नेशन फिरी इच कर चिंचो ऐसी जाएग सादन जी गदूए ऐसी हिए तक साथ को बोड से जामी खान पुन्मोई मिछ सभी मज़ चुकि अबबड़े लोग स्याद पार्ण दिरेश्ट जादी है इपकेल आफ बोड़ आप इस थेम्माद जोगे बिद्धिन चेट बाइची बाइची से गुला नुम्र सोजन पारण चुम अधर पीया पारण चिक इमची जिए अधिक पता नहीं है इनुन प्रई इस पिचायर अंपारों क्या दो इसके प्रेट शो सुबख सुबारत ते हसल, सुबख इंजिनर ते हसल, सुबख इनसान ते हसल यह जो को सो मुबार्वाद करें जे युट आफ प्रोग्राम या अलागर दूरिसमन अश्ट पाई जो रहाँ चो जो वर्टाइर जैसे एड़िकेशन लीदे पुर्टिक लीदे बाई अपना कुई मारा दूरिसमन चीफ वर्टाइर जहां कर दो भुट कर्विक लिख रहज जादना इल्हाँ लास बास बह्प्ति वाद इखए लिर्मकार शड़ वर्टि वर्टिक लावड्य मारा शव्रणी लाषंग उर्प रिक्ति एल्धानेगं अभारिसमन अव्द पन घाना इल्दाना इला इल्दान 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 लुए जी हम हर साल ये दिन यौम सरसईद के तोड़ पर मनाते हैं तो कुछ नमसाइद हालात के वज़े से चांद साल हम खामोश रहे कि एक तरफ करोना की बर्मार थी तो दूसरी तरफ से कुछ नमसाइद हालात थे जिनकी वज़े से हम ये तक्रीब नहीं मना पाए तो आज हमने फिर से क्योंके हालात ममन पर आ गए इसलिए आज हमने फिर से ये साल यौम सरसईद मनाया और हमारा सुकूल जो है वो सरसईद के नाम से ही चल रहा है इसका वजूद ही सरसईद अहमद खान के नाम से बना है और जो उनकी तालीम है उसी के बिना पर ये सुकूल वजूद में आया है तो इसमें ये हमारी कुछ नसीबी है कि हम उसका दिन मना रहे हैं जिसने तमाम बरसगीर को तालीम के नौर से रुशनास करने की अपनी बरपूर सलाहितों को अमल में लाकर कामयाबी हासल की गुलाम मस्तिफ़ाला साथ जो हाजी भी हैं तो हमारे साथ उन्होंने राबता कायम किया चुक्कि उन्होंने बहुत से इदारों के साहथ राबता किया था लेकिन कुछ दशवारीं के वज़े से वहाँ नहीं कर पाए तो हमने ये बहुत अच्छा मुका गनीमत समझा कि ये हमारे लिए खुशकिसमती की बात है कि अगर हमारे इदारे में इस कुराणी करीम की जो कलमी नुसका उन्होंने बनाया है अगर उसकी रोनमाई हो जाए हमारे इदारे में